हेलो गाइस, तो कैसे हो? मैं लेके आ गया the Martial Arts Emperor की न्यू एपिसोड नंबर थ्री को लेके। तो गाइस, जैसा कि हमने पिछले एपिसोड में देखा था,
लेकिन को मारने के लिए लिसवान नाम का जो बंदा आया था उसे लेकिन के माँ एक हिडन प्लेस में बंद करने के लिए ले जाता है। और तभी लेकिन को किसी का आवाज आता है जो बोला था, अगर मैं नहीं होता तो तुम इस इमॉर्टल कॉन्टिनेंट में तो अभी तक सरवाइव ही नहीं कर पाते। अब आगे तो गाइस, इस एपिसोड की शुरुआत होता है और हमें दिखाया जाता है लेकिन को जो उस बंदे की आवाज सुन के अपने हाथों की ओर देखते हुए कहने लगता है, अरे ये वॉइस किसकी है और ये लाइट क्या है? और तभी उस जेड रिंग से बहुत ही स्पिरिचुअल एनर्जी बाहर आने लगता है। तभी लेकिन के सोल एक अजीब सी स्पेस में पहुंच जाता है और ये सब देख के लेकिन कहता है, अरे अब एक कौन सी प्लेस है और मैं यहाँ क्या कर रहा हूँ? और जब लेकिन ये सब कह रहा होता है कि तभी लेकिन के तरफ दो बड़े-बड़े स्पिरिचुअल मछलियां आने लगता है, जो देख के लेकिन उन दोनों मछलियों के ऊपर एक पंच से अटैक करता है और कहता है, तुम दोनों की हिम्मत कैसी हुई मेरे ऊपर अटैक करने की? और जब वो अटैक जाके उन दोनों मछलियों के ऊपर लगता है, जिससे तो उस दोनों को कुछ फर्क नहीं पड़ता, पर जो देख के लेकिन कहता है, अरे ये क्या हुआ, मेरा अटैक तो इन दोनों के ऊपर कुछ काम ही नहीं आया। और तभी वो दो मछलियां लेकिन के फोरहेड में जाके घुस जाता है, जिससे लेकिन के फोरहेड में बहुत ही पेन होने लगता है। और हमें पता चलता है वो दो मछलियां तो असल में the chaos dual yin yang technique होता है। इसके कुछ देर बाद लेकिन के सिर दर्द करना बंद हो जाता है और तभी फिर से वो वॉइस कहता है, तो तुम फाइनली यहाँ पे आ ही गए। जो सुन के लेकिन कहता है, तुम कौन हो? और तभी उसके सामने एक बंदा अपीयर होता है जो अब तक लेकिन से बात कर रहा था। और वो बंदा बोलता है, मैं इस स्पेस की एक स्पिरिट हूँ और मेरा नाम है मो युवान। मैं काफी टाइम से तुम्हारे लिए यहाँ पे इंतजार कर रहा था और अब तुम फाइनल ही आ ही गए। ये सुन के लेकिन बोलता है, क्या तुम सच में एक स्पिरिट हो और यहाँ पे मेरा इंतजार करने से तुम्हारा क्या मतलब है? और मोयुआन कहता है, मैं लंबे समय से इस जगह पे कैद हूँ मुझे यहाँ से निकलने के लिए जेड रिंग के न्यू ओनर की मदद की जरूरत है। और लीकिंग कहने लगता है, तुम ये सब जो कह रहे हो क्या ये सब कुछ सच है? लेकिन तुम और मैं तो कोई रिलेटिव्स नहीं है, तो मुझे तुम्हारी मदद करना क्यों चाहिए? जो सुन के मोईवान कुछ चीजों को निकलने लगता है और कहता है, मेरे पास सौ से भी ज्यादा स्किल्स, मार्शल आर्ट टेक्निक और बहुत सारा मेडिसिन के नॉलेज है। अगर तुमने मुझे तुम्हारा मास्टर मान लोगे और यहाँ से बाहर निकलने में मेरी मदद करोगे तो मैं तुम्हें ये सब स्किल और टेक्निक सिखा दूंगा। और ये सुन के लीकिंग कहता है, मास्टर के रूप से मैं तुम्हें मान नहीं सकता हूँ क्योंकि तुम मुझसे ज़्यादा एज के नहीं लगते हो। वैसे भी मैं तुमको यहाँ से निकलने में मदद करने पर सोच विचार कर सकता हूँ। इसके बाद मोईवान तीन जेट स्लिप को निकलते हुए कहता है, ये तीन चीजें जो है तुम्हारे लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल होनी चाहिए, तुम इसे मेरे तरफ से एक गिफ्ट समझ के रख सकते हो। यहाँ से निकलने के बाद मैं तुम्हें बाकी सारे चीजें दे दूंगा। इसे, इस जेट स्लिप को समझने के लिए तुम्हें पहले इसे अपने फोरहेड में रखना पड़ेगा। तभी लीकिंग तीनों ही जेट स्लिप को अपने फोरहेड में रखता है और उसमें जो भी इंफॉर्मेशन है वो सब लीकिंग के माइंड में जाने लगता है और उनमें से एक जेट स्लिप में रिफाइनिंग के जानकारी दिया गया होता है, जिस मेथड से किसी के भी सोल के पावर बढ़ता है। और दूसरे जेट स्लिप में एल्केमी के बारे में जानकारी दिया गया होता है और तीसरे जेट स्लिप में कैसे स्पिरिचुअल लिक्विड को कल्टीवेट करके क्यूआई कल्टीवेशन स्टेज के फाउंडेशन को स्ट्रॉन्ग किया जाए, इसके बारे में जानकारी दिया गया होता है। जैसे ही ये सभी चीजें लीकिंग के माइंड में चला जाता है, इसके बाद लीकिंग मोईवान से बोलता है, ये सभी चीजें तो बढ़िया है जो मेरे लिए बहुत ही यूजफुल होगा, इसलिए मैं ये सभी चीजों को एक्सेप्ट करता हूँ। अब तुम बताओ कि मैं कैसे तुम्हारे हेल्प करूँ इन स्पेल वाली जंजीरों से आजाद होने में।
और तभी मोईवान बोलता है, तुम्हें बस इस स्पेल को तोड़ने में मेरी मदद करना होगा, क्योंकि इस स्पेल को केवल तुम ही छू सकते हो और ये याद रखना कि तुम्हें इससे पूरी तरह से रिमूव करना पड़ेगा।
और लीकिंग कहता है, ठीक है, लेकिन क्या सच में ये इतना ज़्यादा आसान होगा? और इसके बाद लीकिंग जमीन पे पड़ी हुई एक स्पेल वाली तलिस्मान लेने लगता है और यही वो स्पेल है जिसे फाड़ने से ही मोयुआन यहाँ से आज़ाद होगा। लेकिन हमें ये दिखाया नहीं जाता है कि लीकिंग उस तलिस्मान को छूता है कि नहीं। और इसके बाद लीकिंग मोयुआन से बोलता है, जो ये स्पेल वाली जंजीरें हैं ये तो तुम्हारे साथ एकदम से जुड़ा हुआ है, इसलिए मुझे लगता है इसे तोड़ने में थोड़ा हार्ड होगा। जो सुन के मोयुआन कहता है, जितना समय लेना है ले लो, कोई जल्दी नहीं है, लेकिन याद रखो कि तुम्हें इसे पूरी तरह से हटाना ही पड़ेगा। ये कहने की बात ही मोयुआन अपने मन में ही हंस रहा होता है और हंसते हुए कहता है, तो आखिरकार आखिरकार मैं यहाँ से अब निकल सकता हूँ। और मोयुआन के हरकत देख के लीकिंग बोलता है, हे मोयुआन, अब तुम्हारे साथ क्या गलत हो रहा है? और इसके बाद मोयुआन लीकिंग से कहता है, तुमने बहुत अच्छा काम किया लीकिंग, तुम बहुत स्मार्ट हो, बट अट अनफॉर्चुनेटली अब तुम कुछ ज़्यादा ही स्टूपिड बन गए हो। लेकिन ये हम दोनों के लिए एक दूसरे को जानने का एक रेयर अवसर है। मैं थोड़ा दयालु हूँ, इसलिए मैं तुम्हें अब जल्द से जल्द एक आसान मौत दूंगा। ये कहता हुआ मोयुआन लीकिंग के ऊपर अटैक करने के लिए बढ़ जाता है और तभी वो सील मोयुआन को फिर से जंजीरों में बंद कर देता है, जिस वजह से मोयुआन जमीन पे गिर जाता है और कहता है, मैं तुम्हें मार डालूंगा लीकिंग। और तभी उसके नजर जमीन पे पड़ी हुई तालिस्मान पे पड़ती है, जिसे देखकर मोयुआन भड़कते हुए कहता है, तुमने इस सील को नहीं खोले, लेकिन तुमने मुझे धोखा दिया। और लेकिन बोलता है, क्या तुम्हें सचमुच लगा है कि मैं तुम पर इतने आसानी से पूरी तरह से भरोसा कर लूंगा? और ये कहते हुए लेकिन अपने हाथों में स्पिरिचुअल एनर्जी को इकट्ठा करके मोयुआन पर अटैक करता हुआ बोलता है, सॉरी दोस्त, मैं इतने जल्दी अपना जीवन समाप्त करना नहीं चाहता हूँ। तो गाइस, इसी के साथ हमारा ये एपिसोड यहाँ पे ख़त्म हो जाता है। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करना, सब्सक्राइब करना, शेयर करना और Comment में ज़रूर बताना वीडियो कैसी लगी है।